हेलो गाइस, आज हम इस Django के मॉड्यूल में देखेंगे कि आप Page Redirection कैसे अप्लाई करते हैं। देखिए, Page Redirection का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए आपने कोई फॉर्म फिल किया, फॉर्म फिल करने के बाद आप थैंक यू पेज पे जाना चाहते हैं, तो वो Page Redirection का लॉजिक कैसे लगाएंगे, वो सारी चीजें मैं आपके सामने क्या करूंगा, क्लियर करूंगा। लास्ट हमने पोस्ट मेथड को देखा था कि पोस्ट मेथड क्या होता है, उसके थ्रू डेटा कैसे उठाते हैं और डेटा के पे आप काम कैसे करते हैं, जैसे दो नंबर को ऐड करना या कोई भी लॉजिक इंप्लीमेंट करना होगा तो आप कैसे करेंगे, ये सारी चीजें हमने क्लियर की थी। अभी के पार्ट में आपको Page Redirection को समझना है कि पेज को आप Redirect कैसे करेंगे किसी भी लॉजिक को कंप्लीट होने के बाद। देखिए, Redirection का मतलब ये हो गया कि क्लिक करके नहीं जाना, जैसे आपने लॉगिन किया, लॉगिन करने के बाद प्रोफाइल पेज पे चले गए, तो वो भी एक Redirection का लॉजिक है। अगर मान लीजिए मैंने पेमेंट किया, पेमेंट करने के बाद मैं थैंक यू पेज पे चला गया, इंक्वायरी फॉर्म फिल किया, इंक्वायरी फॉर्म फिल करने के बाद थैंक यू पेज पे चला गया, वो सारे Redirection के लॉजिक हैं। तो आप Redirection कैसे करेंगे, क्या लॉजिक लगाएंगे, पेज को Redirect कैसे करेंगे, ये सारी चीजें मैं आपके सामने क्या करूंगा, क्लियर करूंगा, जिससे आप इसको इंप्लीमेंट कर पाएं। तो ये पूरा काम हम क्या करेंगे, प्रैक्टिकली करेंगे। इसके लिए दो फंक्शंस काम आएंगे, दोनों फंक्शंस मैं आपके सामने क्लियर कर दूंगा जिससे आप इसको यूज कर पाएंगे। अब एक चीज का ध्यान रखिए, बस मैं आपको लॉजिक बता रहा हूं Redirection का। आगे मेन जब हम लॉगिन सिस्टम पे काम करेंगे वहां पे एक्चुअल में इसका यूज कर लेंगे कि Redirection आप कैसे करते हैं। आगे चल के जब आप सेशन को पढ़ेंगे तो वहां पे मैं Redirection का यूज करूंगा, क्योंकि सेशन में वैल्यू स्टोर करके मैं दूसरे पेज पे यूज कर पाऊंगा, वो आगे के पार्ट्स में क्लियर कर देंगे। अभी के पार्ट में Redirection को समझते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए देखिए Redirection को यूज करने के लिए आपको Django डॉट एच टी टी पी का एक और मेथड होता है, यहाँ पे आप Redirect का यूज कर सकते हैं। देखिए देखिए HTTP responseredirect करके एक फंक्शन होता है, ये किसका फंक्शन है मैं आपको बता देता हूँ, Django डॉट एच टी टी पी का। इसको आप यूज कर सकते हैं, HTTP responseredirect को यूज करके आप पेज को Redirect करा सकते हैं। बहुत सिंपल सा लॉजिक है। इसको आपको कहां पे Redirection का लॉजिक लगाना है, जैसे फॉर्म सबमिट हुआ, आप फॉर्म सबमिट करने के बाद आप Redirect करना चाहते तो आप लॉजिक लगाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं यहीं पे क्या कर देता हूँ, Redirect कर देता हूँ। बस आपको क्या करना है, रिटर्न HTTP responseredirect को यूज करना है, किस पेज पे Redirect करना है उस पेज का नाम। तो मैंने कहा कि चलिए मैं अबाउट अस पेज पे चला जाता हूं एक बार के लिए, क्योंकि मैंने अभी थैंक यू पेज तो बनाया नहीं, आप थैंक यू पेज बनाइए, थैंक यू पेज पे Redirect करा सकते हैं। तो यहां पे मैंने अबाउट अस पेज पे क्या कर दिया, Redirect कर दिया। आप देखिए मैं फॉर्म को सबमिट करता हूं, एक बार जाता हूं यहाँ पे अपना पेज ये बना हुआ है, देखिए अपना फॉर्म है, मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, रिफ्रेश करने पे यहाँ पे मैं कोई भी वैल्यू फिल करता हूँ और यहाँ पे मैंने इसको क्या कर दिया, लिख दिया और यहाँ पे सेव पे क्लिक किया। तो आप देखिए नोटिस करिए, आप अबाउट अस पेज पे आ चुके हैं। अबाउट अस पेज पे कैसे आए आप, इस लॉजिक को इंप्लीमेंट करने के बाद आए। आपने यहाँ पे HTTP responseredirect को यूज किया और यहाँ पे बताया कि पाथ कौन से पाथ पे आपने को Redirect करना है, ये यहाँ पे आपने लॉजिक को क्लियर किया। तो यहाँ पे आप समझने वाली बात यह है कि आपको HTTP responseredirect में बस पाथ देना है कि कौन से पेज पे अपने को Redirect करना है। अब एक लॉजिक है, देखिए यहाँ पे लॉजिक क्या है मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए कि मैं Redirect कर गया और Redirect करने के बाद मैं इस वैल्यू को कैसे देखूंगा, जैसे मैंने यहाँ पे सेव पे क्लिक किया और ये वैल्यू अपने को कैसे मिलेगी, तो मैं क्या करता हूं, मैं यहाँ पे अबाउट अस के साथ में यूआरएल में क्या कर देता हूं, वैल्यू जोड़ के भेज देता हूं, मतलब मैं आउटपुट को भी यूआरएल में भेज देता हूं। कैसे भेजेंगे, बहुत सिंपल है। देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूं, एक यूआरएल बनाता हूं।
यूआरएल मैंने बनाया, कौन से पेज पे जाने वाले हैं अपन, देखिए हम जाने वाले हैं स्लैश अबाउट स्लैश। क्यों देखिए अभी मैंने सेशन नहीं बताया, नहीं तो मैं सेशन में स्टोर करके उधर की साइड यूज कर लेता, मगर मैंने सेशन को क्लियर नहीं कराया, इसलिए मुझे यहाँ पे यूज करना पड़ रहा है। और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मार्क, और यहाँ पे कोई भी एक पैरामीटर, मैंने पैरामीटर का नाम रखा है आउटपुट, देखिए इक्वल टू, क्लियर है क्या लिखा है यहाँ पे, इक्वल टू आउटपुट, क्योंकि क्वेश्चन मार्क के साथ हम क्या करते हैं, गेट में भेजते हैं। अब देखिए question mark output equal to, और यहाँ पे हम कर्ली ब्रैकेट, कर्ली ब्रैकेट का यूज करते हैं और फॉर्मेट का यूज कर लेते हैं। स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग आप लोगों को पता ही होगा, क्योंकि पाइथन के लॉजिक में स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग से आप यहाँ की वैल्यू को यहाँ पे भेज सकते हैं जो कर्ली ब्रैकेट बना हुआ है। तो मैं यहाँ पे फाइनल आंसर को यहाँ पे पास कर देता हूं, और फाइनल आंसर क्या होगा, इसके अंदर चला जाएगा। अब देखिए लॉजिक क्या है, बहुत सिंपल है। आप इस यूआरएल को यहाँ पे क्या करेंगे, पास कर देंगे। देखिए मैंने यूआरएल को यहाँ पे क्या कर दिया, पास कर दिया। तो मैंने बताया कि अपने को अबाउट अस पेज पे जाना है, आउटपुट की यूआरएल में लेके जाना है, और वैल्यू कहां से मिलेगी, जो इन दोनों का टोटल होगा वो इस वेरिएबल के अंदर होगा, ये यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। अब देखिए एक बार के लिए मैं क्या करता हूँ, फॉर्म को सबमिट करता हूं, जिससे आपके सामने क्लियर हो कि डेटा यूआरएल में जा रहा है कि नहीं जा रहा, दोनों का टोटल यूआरएल में गया कि नहीं गया, ये भी चीजें आपके सामने क्या होंगी, क्लियर होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए बहुत सिंपल है, आपको जाना है अपने फॉर्म पे। मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, फॉर्म को रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे मैं वैल्यू को फिल करता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे 66 लिखा और यहाँ पे 88 लिखा और यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक किया। क्लिक करते देखिए आउटपुट इक्वल टू 154 आया, क्योंकि दोनों का सम क्या है, 154 के बराबर है। और मैं यहाँ पे दिखा दूंगा, दिखाने के लिए क्या लॉजिक है, बहुत सिंपल है। दिखाने के लिए आपको व्यूज में जाना है, व्यूज ये अपना है ही यहाँ पे देखिए, और अबाउट अस का व्यूज क्या है देखिए एक बार यहाँ पे सिंपल है। हम क्या करेंगे यहाँ पे देखिए रिक्वेस्ट डॉट, हम यहाँ पे क्या करते हैं, रिक्वेस्ट डॉट मेथड, क्योंकि हमारा जो डेटा आने वाला है वो ऊपर से आने वाला है, तो मैं यहाँ पे मेथड का यूज करता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ double equal to get. If लगाऊंगा, आप लोगों को आ, सोचने की जरूरत नहीं, मैं यहाँ पे इफ का यूज करूंगा। देखिए सिंटैक्स मैं भूल गया, मगर मैं इफ का यहाँ पे क्या कर लूंगा, यूज कर लूंगा। देखिए इफ का यूज किया और यहाँ पे मैंने एंटर दिया, और एंटर देने के बाद मैंने आउटपुट को गेट किया। मैंने यहाँ पे आउटपुट नाम से एक वेरिएबल बनाया, देखिए आउटपुट नाम का वेरिएबल, और रिक्वेस्ट के थ्रू डेटा क्या कर लूंगा, गेट कर लूंगा। तो रिक्वेस्ट के थ्रू डेटा गेट करने के लिए आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट का यूज करना है और डॉट गेट का यूज करना है, डॉट अपना get function ही है, और यहाँ पे हमें बताना है कि की का नाम, की का नाम क्या है, अपना आउटपुट जो ऊपर यूआरएल में जा रहा है, और इस आउटपुट वाले को आप यहाँ पे क्या कर देंगे, भेज देंगे। डबल कर्ली ब्रैकेट लगा के आप भेज दीजिए। जो भी आपको की बनानी है तो की भी यही बना दी और वैल्यू भी अपनी यही है। और मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। देखिए रिफ्रेश करके 154 क्यों आया यहाँ पे, अब मैं आपको बताता हूँ। अबाउट अस पेज पे मैंने आउटपुट को प्रिंट करा रखा है, आप लोग ये मत सोचिएगा कि ऑटोमेटिक आ गया, नहीं। अबाउट अस पेज पे मैं जाता हूं और मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए अपना about us about us dot H T M L page है, यहाँ पे आप नोटिस करिए मैंने आउटपुट की को यहाँ पे क्या कर रखा है, प्रिंट करा रखा है।
इसलिए अपने पास 154 आंसर आ गया। नोटिस करिएगा, देखिए बहुत सिंपल सा है। हमने क्या किया, यहाँ पे आउटपुट को गेट किया, आउटपुट को गेट करने के बाद मैंने यहाँ पे आउटपुट की के साथ में आउटपुट को भेज दिया। किस पेज पे भेज दिया? अबाउट अस पेज पे भेज दिया। अब चलते हैं, देखिए अब हम फॉर्म को सबमिट करते हैं, यहाँ पे बैक चलते हैं और यहाँ पे फॉर्म को मैंने क्या किया, सबमिट किया। मैंने यहाँ पे लिखा 77 या कुछ भी आप लिख दीजिए जो भी आपको लिखना है, और यहाँ पे क्लिक करके देखिए आंसर आपके सामने डिस्प्ले हो गया। तो गेट पे भेजने का लॉजिक ये था क्योंकि मुझे अभी सेशन का यूज नहीं करना, मैं यूआरएल को गेट पे भेज के क्या करता हूँ, आपके सामने डिस्प्ले कर देता हूँ। तो आपके सामने लॉजिक क्लियर हो गया होगा कि आप पोस्ट मेथड का यूज करके कैसे फॉर्म को सबमिट करते हैं और सबमिट करने के बाद यूआरएल पे कैसे भेजते हैं। और एक चीज और ध्यान रखिए, मैंने लास्ट नहीं क्लियर कराया था, मैं यहाँ पे क्लियर करा देता हूँ कि जब भी आप पोस्ट मेथड का यूज करते हैं यूजर फॉर्म, तो यहाँ पे देखिए एक एक्शन बना होता है, एक्शन मैंने यूज नहीं किया। अगर आप एक्शन यूज नहीं करते तो डिफॉल्ट में आपका जो पेज ओपन है उसका वो करंट यूआरएल ले लेता है। करंट यूआरएल जैसे यूजर फॉर्म ओपन है तो यूजर फॉर्म तक का वो पाथ खुद ले रहा होगा। एक्शन में आप ये पास कर सकते हैं कि आप एक पेज से Redirect करके दूसरे पेज पे जा सकते हैं और वहां पे वैल्यू को गेट कर सकते हैं। तो एक्शन आगे के पार्ट्स में हम क्लियर करेंगे कि एक्शन के थ्रू आप दूसरे पेज पे पोस्ट का डेटा कैसे यूज करेंगे। ये सारी चीजें हम आगे के पार्ट्स में क्या कर देंगे, क्लियर कर देंगे, जिससे आप इस लॉजिक को इंप्लीमेंट कर पाएंगे। अभी के पार्ट में बस मुझे Redirect बताना था, Redirect मैं बता चुका हूं। अब दूसरे मेथड पे आते हैं। देखिए ये Redirect हो गया, हमने HTTP response redirect का यूज किया। अगर आपको ये यूज नहीं करना तो आप Django शॉर्टकट यहाँ पे इंपोर्ट रेंडर किया, साथ में आप Redirect function को भी इंपोर्ट कर सकते हैं। और Redirect भी क्या है, Django शॉर्टकट का बना हुआ फंक्शन है। बस आपको यहाँ पे क्या करना है, और जो आपने रिस्पॉन्स Redirect यूज किया था वहां पे Redirect यूज करिए। अब देखिए हम यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं, रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने के बाद मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, चेक करता हूँ। मैंने यहाँ पे वैल्यू दी 54 या 44 और यहाँ पे 55 और यहाँ पे क्लिक किया तो आप देखिए अब आप यहाँ पे आ चुके हैं और आउटपुट 99 आया है। तो आप दोनों तरीके यूज कर सकते हैं, आप Redirect function भी यूज कर सकते हैं और आप क्या यूज कर सकते हैं यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे HTTP response redirect भी यूज कर सकते हैं। तो दोनों मेथड से आप पेज को Redirect कर सकते हैं। तो अभी के लॉजिक में मैंने Redirect को क्लियर किया कि आप Redirect को कैसे यूज करते हैं और क्या प्रोसेस होता है, क्या इंप्लीमेंटेशन होता है, सारी चीजें आपके सामने क्लियर हो गई होंगी। Thank you so much guys.